गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे चैप्टर फोर संधि। आप निम्नलिखित शब्दों को पढ़िए। विद्या जोड़ अर्थी, विद्यार्थी। इसमें विद्या और अर्थी जब इनका संयोग हुआ तो य के साथ आ तथा अ लगने से बना आ। दूसरा शब्द देखेंगे, वीर जोड़ उचित, वीरोचित, यानी वीर के साथ अ की मात्रा अ, अ स्वर है तथा इसमें उ को जोड़ा गया तो बना अ जोड़ उ ओ। सत जोड़ जन, सज्जन। त जोड़ ज ज। दुह जोड़ जन, दुर्जन। तो इन सभी शब्दों को पढ़ने से पता चलता है कि वर्णों के मेल में परिवर्तन हुए और नए शब्दों का निर्माण हो रहा है। इस निर्माण में शब्दों में संधि हुई है, यानी ये शब्द जुड़े हैं। संधि का अर्थ है मेल। इस मेल में परिवर्तन कभी पहली ध्वनि में होता है तो कभी दूसरी ध्वनि में और कभी दोनों ध्वनियों में। यह परिवर्तन ही संधि है। अतः हम कह सकते हैं कि दो वर्णों के पारस्परिक मेल से जो विकार या परिवर्तन होता है उसे हम संधि कहते हैं। दो वर्णों के पारस्परिक मेल से जो विकार या परिवर्तन होता है उसे हम संधि कहते हैं। संधि विच्छेद, और जब हम संधि युक्त पदों को अलग-अलग कर, करते हैं तो उसे हम संधि विच्छेद कहते हैं। जैसे देवेंद्र, इसको अलग-अलग किया तो देव जोड़ इंद्र, अतीव अति जोड़ ईव। संधि के तीन भेद हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। आपको स्वर संधि पढ़ना है तो आइए हम स्वर संधि के विषय में पढ़ते हैं कि स्वर संधि किसे कहते हैं। दो स्वरों के मेल से उनमें जो परिवर्तन आता है उसे हम स्वर संधि कहते हैं। स्वर आप जानते हैं कि स्वर हम किसे कहते हैं, वर्ण में आप, आपने पढ़ा स्वर क्या होता है और व्यंजन क्या होता है। तो स्वर संधि में स्वरों के मेल से परिवर्तन आता है। जैसे रवि जोड़ इंद्र रविंद्र, यहाँ पहले शब्द की अंतिम ध्वनि छोटी ई की मात्रा है। आप ध्यान देंगे रवि में व में छोटी ई की मात्रा लगी है तो अंतिम ध्वनि छोटी ई है तथा दूसरे शब्द की पहली ध्वनि भी ई स्वर है। इस प्रकार ई और ई को जोड़ने से बड़ी ई हो गया। तो आइए हम स्वर संधि को विस्तार से पढ़ते हैं। ध्यान से पढ़ेंगे आप और समझने की कोशिश करेंगे कि किस प्रकार ये होता है। स्वर संधि के पांच भेद होते हैं, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि।
दीर्घ संधि हम किसे कहते हैं? किसी स्वर के हर्ष या दीर्घ रूप के बाद यदि उसी स्वर का हर्ष या दीर्घ रूप आए तो ये दोनों मिलकर दीर्घ हो जाते हैं। यानी हम कह सकते हैं कि अ अ अ को जोड़े, अ, आ को हम जोड़े, या आ और अ को जोड़े, या आ आ को जोड़े तो वो क्या बनेगा? दीर्घ ही बनेगा। दीर्घ स्वर के रूप में वो आएगा, आ बनेगा। उसी प्रकार अगर हम ई ई को जोड़े, छोटी छोटी ई को जोड़े, या छोटी ई और बड़ी ई को जोड़े तो उसका, उसकी संधि होके बड़ी ई ही आएगी। उ उ और उ उ के साथ भी यही होगा। यहाँ पे आप कुछ उदाहरण देखिए। अ और अ की संधि हो रही है, कृष्ण प्लस अवतार, कृष्ण जोड़ अवतार, कृष्णावतार। मत जोड़ अनुसार, मतानुसार। फिर अ और आ को जोड़ा गया, भोजन जोड़ आलय, भोजनालय। हिम जोड़ आलय, हिमालय। तो आप देखेंगे कि दीर्घ संधि में दीर्घ स्वर ही आता है। आ जोड़ अ भी करने पर आ आएगा। आ के साथ अगर आ को जोड़े तो आ आएगा, यानी दीर्घ संधि में किसी भी स्वर के हर्ष या दीर्घ रूप के बाद, यानी उसी स्वर का हर्ष या दीर्घ रूप आए तो दोनों मिलकर दीर्घ ही होंगे। छोटी ई के साथ छोटी ई जोड़े तो बड़ी ई होगी, छोटी ई के साथ बड़ी ई को जोड़े तो बड़ी ई ही होगी, अगर बड़ी ई के साथ छोटी ई को जोड़े तो भी बड़ी ई होगी, और अगर दोनों बड़ी ई को जोड़े तो भी बड़ी ई ही होगी। जैसे नदी जोड़ ईश नदीश, सती जोड़ ईश सतीश। संधि केवल तत्सम यानी संस्कृत शब्दों में ही होती है, अन्य शब्दों में नहीं। हम पुस्तक जोड़ आलय पुस्तकालय तो कह सकते हैं, किंतु किताब जोड़ आलय किताबालय या पोथी जोड़ आलय पोथालय नहीं कहते। तो दीर्घ संधि में छोटा ऊ के साथ छोटा ऊ जोड़ा जाए तो दीर्घ ही स्वर आएगा, बड़ा ऊ। फिर अगर छोटा ऊ के साथ बड़ा ऊ को जोड़े तो भी बड़ा ऊ आएगा, अगर बड़ा ऊ के साथ हम छोटा ऊ को जोड़ते हैं तो भी बड़ा ऊ ही होगा दीर्घ, और अगर बड़ा ऊ के साथ बड़ा ऊ को जोड़े तो भी बड़ा ऊ ही आएगा होगा। दूसरा है गुण संधि। जब अ तथा आ का संयोग हम ई, छोटी ई बड़ी ई, छोटा ऊ बड़ा ऊ तथा री से करें तो ये क्रमशः ए, ओ और अर हो जाते हैं। इसे हम गुण संधि कहते हैं। जैसे अ को ई के साथ जोड़ेंगे तो ए तथा अ को बड़ी ई के साथ जोड़ेंगे तो भी ए। जैसे गण जोड़ इंद्र गणेंद्र, आप देखेंगे ए की मात्रा लग गई। नर जोड़ इंद्र नरेंद्र, देव जोड़ इंद्र देवेंद्र, सुर जोड़ इंद्र सुरेंद्र।
आ के साथ भी ई लगाएँगे तो ए होगा और आ के साथ बड़ी ई लगाएँगे तो भी ए होगा। महाजोड़ इंद्र महेंद्र, रमा जोड़ इंद्र रमेंद्र। अ के साथ उ जोड़ने पर ओ होगा, जैसे पर जोड़ उपकार परोपकार, नर जोड़ उचित नरोचित। आ के साथ उ लगाने से ओ तथा आ के साथ बड़ा उ लगाने से ओ। इसके उदाहरण आप देखेंगे, महाजोड़ उत्सव महोत्सव। और अगर आ के साथ हम री लगाते हैं तो अर होता है, जैसे राज जोड़ ऋषि राजर्षि, सप्त जोड़ ऋषि सप्तर्षि। तो आप ध्यान देंगे कि गुण संधि में अ तथा आ में अगर ई, बड़ी ई, छोटा उ, बड़ा उ तथा री मिलाए तो ए, ओ और अर हो जाते हैं। गुण संधि के बाद हम तीसरा है वृद्धि संधि, इसको देखेंगे। जब अ अथवा आ का ए और ए से योग होता है तो ए होता है तथा अ और आ का ओ से ओ तथा औ से मेल होने पर औ हो जाता है। इस मेल को हम वृद्धि संधि कहते हैं। अ आ का ए और ए से मेल होता है तो ए होता है तथा अ और आ का ओ और औ से मेल होने पर औ हो जाता है। इस मेल को हम वृद्धि संधि कहते हैं। इन उदाहरणों में आप देखेंगे, लोक प्लस ऐषणा लोकेशना, एक प्लस एक एक एक, धन जोड़ ऐश्वर्य धन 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 जोड़ ऐश्वर्य धनाश्वर्य। आ का आ के साथ ए जोड़ने पर ए तथा आ के साथ ए जोड़ने पर भी ए, जैसे तथा जोड़ एव तथैव, सदा जोड़ एव सदैव। अ जोड़ ओ कर जोड़ने, अ के साथ ओ को जोड़ने से औ तथा आ के साथ भी ओ जोड़ने से औ, जैसे जल जोड़ ओघ जलौघ, महा जोड़ ओजस्वी महोजस्वी। अ में औ जोड़ने पर भी औ तथा आ के साथ औ जोड़ने पर भी औ, जैसे महा जोड़ औषध महा महौषध।
चौथा है यण संधि। ई ई, उ ऊ तथा री से परे कोई असमान स्वर का मेल होने पर यण संधि होती है। यानी इसके अलावा, इनके अलावे कोई दूसरा स्वर को जोड़ने पर इनके साथ यण संधि होती है। जैसे ई के साथ अ लगाएँगे तो य, ई के साथ आ लगाएँगे तो या। यदि जोड़ अपि यद्यपि, अति जोड़ अधिक, अत्यधिक। ई के साथ उ लगाएँगे तो यू तथा ई के साथ बड़ा उ लगाएँगे तो यू. अति जोड़ उत्तम अत्युत्तम। ई के साथ ए लगाएँगे तो ये तथा ई के साथ ए लगाएँगे तो य। जैसे प्रति जोड़ एक, प्रत्येक। ई के साथ अ लगाने पे य तथा ई के साथ आ लगाने पे या। पांचवा है अयादि संधि। अयादि संधि में ए के बाद अ आए तो अय बन जाता है और ए के बाद अ आए तो आय और ई आए तो आई बन जाता है और ओ के बाद अ आए तो अव और ई आए तो अवि बन जाता है। अ के बाद अ आए तो आव, ई आए तो आवी और उ आए तो आवु बन जाता है। जैसे ने जोड़ अन नयन, नय जोड़ अक नायक, चे जोड़ अन चयन, गै जोड़ अक गायक, गै जोड़ इका गायिका, पो जोड़ अन पावन, पौ जोड़ अक पावक। तो इस प्रकार से आपने देखा कि स्वर संधि के पाँच भेद होते हैं। आप फिर से एक बार को समझने की कोशिश करेंगे स्वर संधि को। स्वर हमारा होता है अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, रे, ए, ऐ, ओ, औ। ये हमारे स्वर हैं, अंग अनुस्वार और अ विसर्ग। तो इन स्वर संधि में पाँच होते हैं, दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण और अयादि। दीर्घ संधि में अ, आ को अगर हम अ, आ से ही जोड़ते हैं तो आ होगा। ध्यान देंगे दीर्घ संधि में अ से लेकर बड़ा उ तक ये आपस में जुड़ते हैं। अ, आ को आपस में जोड़ा जाए तो आ, ई ई को आपस में जोड़ा जाए तो बड़ी ई, उ ऊ को जोड़ा जाए तो बड़ा ऊ ही होगा, यानी दीर्घ ही होगा। गुण संधि में फिर अ आ को हम अगर ई और ई से जोड़े तो ए होगा, अ आ को ही अगर हम उ और ऊ से जोड़े तो ओ होगा और अ आ को ही अगर हम री से जोड़ते हैं तो अर होता है। वृद्धि संधि में अ आ को अगर हम ए और ऐ से जोड़े तो ए होगा और अ आ को अगर हम ओ और औ से जोड़े तो औ होगा।
आप ध्यान से इस चार्ट में समझने की कोशिश करेंगे। यण संधि में ई और ई के साथ कोई अन्य स्वर जुड़े इनके अलावे तो यह होगा, उ और उ के साथ कोई अन्य स्वर जोड़े तो वह होता है, तथा री के साथ कोई अन्य स्वर जोड़े तो र होता है। अयादि संधि में ए ऐ के साथ कोई दूसरा स्वर जोड़े तो अय आय होगा, ओ और औ के साथ कोई अन्य स्वर जोड़े इनके अलावे तो अव और आव होगा। अब ध्यान से इसको किताब में पढ़ेंगे तथा समझने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।